नमस्कार, जय हिंद, जय हिंदी। मैं आरती द्विवेदी स्वागत करती हूँ आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि बीएड वर्सेज बीटीसी की खबर जो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है उसके बारे में रोज़ चर्चा हो रही है। आज के न्यूज़पेपर की जो खबर है वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। मैंने कल भी वीडियो में बताया था कि बीपीएससी में ये असर नहीं होगा, बीपीएससी में बीएड वाले अप्लाई रहेंगे और वो परीक्षा भी देंगे, सेलेक्ट भी होंगे। लेकिन कुछ लोग कमेंट्स किए कि मैम आपको क्या जानकारी है, सुप्रीम कोर्ट का निर्णय सब पर सभी प्रदेशों पे लागू होता है। मैं भी समझती हूँ सभी प्रदेशों पे लागू होता है, पर जो कुछ राज्य के अपने अधिकार भी होते हैं। तो अतुल प्रसाद जी ने जो ट्वीट की करके बताया और जो न्यूज़पेपर की खबर है वो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। हमारे वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। देखिए, भ्रम में नहीं रहें अभ्यर्थी, तय समय पर होगी प्रदेश में शिक्षक नियुक्ति परीक्षा। एक तो समय पे होगी और क्या होगा, प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति के संबंध में दिए गए उच्चतम न्यायालय का निर्णय बिहार में कोई असर नहीं होगा। सुप्रीम कोर्ट ने राजस्थान के एक मामले में निर्णय निर्णय सुनाते हुए प्राथमिक शिक्षक बनने के लिए बीटीसी की योग्यता को ही अनिवार्य बताया था। उस निर्णय के बाद बिहार के बीएड योग्यता वाले अभ्यर्थी भी भ्रम की स्थिति उत्पन्न हो गई। इसी को देखते हुए बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद जी ने ट्वीट करके बताया कि शिक्षक नियुक्ति परीक्षा निर्धारित समय पर ही आयोजित होगी। शिक्षक भर्ती परीक्षा में किसी तरह की रोक नहीं है और बीपीएससी की इस शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया पर रोक लगाने की कोई योजना भी नहीं है। आयोग की ओर से शिक्षक नियुक्ति परीक्षा 24 से 26 अगस्त तक सभी जिला मुख्यालयों में दो पाली में निर्धारित है। प्रवेश पत्र जारी कर दिए गए हैं, वो सब आपको पता ही है। शिक्षक भर्ती नियमावली के अनुसार एक अभ्यर्थी को तीन बार ही परीक्षा में भाग लेने की अनुमति है। महत्वपूर्ण यह है कि अगर कोई अभ्यर्थी इस परीक्षा में ऑनलाइन आवेदन करते हैं और परीक्षा में शामिल होने के बाद यदि ओएमआर सीट में उत्तर नहीं दर्ज करते तब भी अभ्यर्थी एक परीक्षा अवसर गणना की जाएगी। यानी कि अगर आपने अटेंडेंस लगा दी तो वो मान लिया जाएगा। मेन हमारा ये बनाने का, वीडियो बनाने का उद्देश्य यही था कि आप लोग जो भी बीपीएससी की टीचिंग वाली परीक्षा देने वाले हैं वो योग्य हैं, बीएड वाले भी, तो अपनी तैयारी करते रहें, लास्ट टच दीजिए और सिलेक्ट होइए, यही ज़रूरी है। किसी भी भ्रम में ना रहें और जो होगा सो होगा बाद में, लेकिन अभी जो सामने है उसी को देखते हुए करें। और जब अतुल प्रसाद जी ने ही ट्वीट कर दिया गया तो अब किसकी आशा करनी है। इसमें बीएड वाले मान रहेंगे और एग्ज़ाम पास भी करेंगे, सिलेक्ट भी होंगे। तो आप लोगों को अग्रिम शुभकामनाएं। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।